जब राधा कृष्ण के अवतार चैतन्य महाप्रभू से मिले जगनाथ, दोसो चैतन्य महाप्रभू और श्री जगनाथ में कोई अंतर नहीं है। इसलिए इनका आमने सामने आना फृत्वी के सबसे दुललब और अगबुट शड़ों में से एक था। जब चैतन्य महाप्रभू जगनाथ मंदिर पहुचे तो उन्होंने से द्वार के द्वारपाल का हाथ पकड़कर उनसे बेचैनी से पूचा मेरा जीवन, मेरी आत्मा, मेरे कृष्ण कहा है। तब द्वारपाल उनकी दिविता को महसूस करके उन्हें गोविन्द से मिलाने जब मोहन तक ले गए। यहां से आप अपनी आखों की पूर्ण संतुष्टी के लिए भगवान जगनाथ को देख सकते हैं। ऐसा कहकर द्वारपाल तो चला गया। पर श्री राधा के भाव में चतन्य महाप्रबू जगनाथ को एक टक निहारे जा रहे थे। वो गरुड स्थम नामक विशा स्थ पीछे खड़े रहे और भगवान जगनाथ को देखने लगे पर जैसे ही उन्होंने ध्यान से देखा तो जगनाथ का रूप बदलने लगा। उनके सिर पर मोर मुकुट, फूलों के पगड़ी और होटों पर मुली थी। उन्होंने व्रिंदावन चंद्र का रूप ले लि प्रियाता